Hello guys, welcome to this video और मेरा नाम है aman trivedi. आप सभी जानते हैं इस वीडियो सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं phrasal verbs. ठीक है, दो लेक्चर्स में इसमें आपको दे चुका हूं और 1 to 40 phrasal verbs में आपको कंप्लीट करा चुका हूं इस सीरीज में। ये series sp Bakshi summary series है। हम यहां पर फ्रेजल वर्ब से शुरू कर रहे हैं। अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा और आप लोगों ने इसको ठीक से लाइक किया, शेयर किया और चैनल को सब्सक्राइब किया तो आगे की जो सीरीज है phrasal verbs के बाद हम उन्हें भी कवर करेंगे इसी चैनल पे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। और अगर आप ये वीडियो देखना शुरू कर चुके हैं तो कमेंट में अटेंडेड जरूर लिखिएगा, जिससे कि मुझे मालूम पड़े कि आपने ये वीडियो देखा है। ठीक है, देखिए शुरू करते हैं। उसके पहले अनअकैडमी पर Para Jumbles, Cloze Test और Reading Comprehension का बेहतरीन बैच चल रहा है। दोपहर के 3 बजे आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं subscription लेकर। कंप्लीट इंग्लिश पढ़नी है तो रात के 8 बजे क्लास होती है, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक्टिव पैसिव और नरेशन की भी बैच हमारा 23 जुलाई से शुरू है, रात के 8 बजे इसमें क्लास होगी, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। एंटोनिम्स और सिनोनिम्स का बैच है, इसमें 15 जुलाई से क्लासेस हैं, दोपहर के 3 बजे क्लास होती है, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा डेली हमारी फ्री क्लास होती है मॉक टेस्ट की, जिसमें हम लोग डेली इंग्लिश का एक मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं शाम के 5 बजे। उसे आप जरूर ज्वाइन कीजिए। लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का कमेंट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट्स में भी मिल जाएगा, आप उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको क्लास के बारे में जानकारी मिल जाएगी। साथ ही साथ जो पिछला वीडियो था उसकी PDF भी आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। अगर आपने subscription नहीं लिया है तो मेरा रेफरल कोड AMANT इस्तेमाल कीजिए फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट और आप अनअकैडमी subscription ले सकते हैं। इसके अलावा अनअकैडमी पर कई सारे बैचेस हैं जिन्हें आप एनरोल कर सकते हैं पढ़ने के लिए और अपनी तैयारी करने के लिए। और अभी अनअकैडमी पर ऑफर चल रहा है, अगर आप ssc के subscription लेते हैं तो 1 साल के subscription पर 6 मंथ का ऑफर है और 2 साल के subscription पर 12 महीने का एक्स्ट्रा आपको subscription मिलता है। और कॉस्ट आपको 1 साल के लिए 5850 देना पड़ेगा और 2 साल के लिए 7020 देना पड़ेगा, जिसमें आपको टोटल 3 साल का subscription मिलेगा। आप इसको लेने के लिए मेरा रेफरल कोड AMANT में ले सकते हैं, यूज कर सकते हैं। और बैंक और ssc का subscription लेने के लिए आप 1 साल का subscription 6 महीने में 6 महीने का एक्स्ट्रा और 2 साल के subscription पे 1 साल का एक्स्ट्रा मिलेगा, जिसकी कॉस्ट 8000 रुपीज और 10,000 रुपीज रेस्पेक्टिवली हो जाती है। इनको अवेल करने के लिए आप मेरा रेफरल कोड AMANT का इस्तेमाल अवश्य करें। इसके अलावा अगर फ्री में लेना चाहते हैं तो संडे को दोपहर 12 बजे मॉक टेस्ट होता है, इसमें पार्टिसिपेट करके आप फ्री में subscription जीत सकते हैं। अगर टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर आपको इस वीडियो की PDF मिलेगी। ठीक है, उसको ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। और अब आपको मैं कोशिश करूंगा डेली आपको ये एक वीडियो मिलता रहे सुबह 9 बजे या फिर 9 बजे तक आपको ये वीडियो मिल जाएगा सुबह। ठीक है, तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए और चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक जरूर करो अगर देख रहे हो तो। और Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो आप, @aman trivedi मेरा हैंडल है। वहां पे आपको vocabulary से रिलेटेड रील्स आपको चीज़ें मिलती रहती हैं, इसलिए आप उसे भी फॉलो कर लीजिए।
शुरू करते हैं आज के हम अपने क्लास को, और पहला phrasal verb जो हमारी आज की क्लास का है वो है कम बाय। तो कम बाय का मतलब क्या होता है? कम बाय का मतलब होता है आपका कुछ मिलना, ठीक है। To get something is called come by. For example, how have you come by such a precious diamond. आप इतने बहुमूल्य डायमंड से को कैसे मिले, यानी कि आपको ये इतना बहुमूल्य डायमंड कैसे मिला, उसके लिए इस्तेमाल होता है आपका कम बाय। तो किसी भी चीज को मिलने के लिए, जैसे आप अपने फादर से पूछते हो आप माता जी से, हमारी माँ से कैसे मिले, तो how have you come by my mother, या आप किसी से भी पूछ सकते हैं कुछ भी मिलने के लिए, ठीक है। आपको ये अपॉर्चुनिटी कैसे मिली, how have you come by this opportunity, ठीक है। आपको मुझे धोखा देने का ख्याल कैसे मिला, तो how have you come by this idea. तो किसी भी चीज को से मिलने के लिए आप कम बाय का इस्तेमाल कर सकते हैं। साइंटिस्ट्स को इसका इलाज कैसे मिला, तो how scientist come by this cure, ठीक है। तो किसी भी चीज से मिलने के लिए आप कम बाय का इस्तेमाल करेंगे। ये आपकी phrasal verb है, फिलर्स में ये पूछी जा सकती है। आप वहां पर अगर कहीं पर भी ऐसा आता है जहां पे आपके कुछ मिलने का सेंस है तो आप कम बाय का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अगली जो phrasal verb है हमारी वो है आपकी कम ऑफ। तो कम ऑफ का मतलब होता है आप बिलोंग कहां से करते हैं, ठीक है। जैसे hails from, Sonia Gandhi hails from Italy, यानी कि सोनिया गांधी जी इटली से बिलोंग करती हैं। तो कम ऑफ का मतलब हो जाता है बिलोंग करना, आप कहां से बिलोंग करते हैं। I come off UP, मैं उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूं। I come off Kanpur, मैं कानपुर से बिलोंग करता हूं। She comes off Bihar, वो बिहार से बिलोंग करती है। He comes off Purnia, वो पूर्णिया से बिलोंग करता है। तो कहीं से भी बिलोंग करने के सेंस में आप कम ऑफ का इस्तेमाल करते हैं। तो किसी भी अगर को भी पूछना हो कि आप कहां से बिलोंग करते हैं, तो आप आगे बिलोंग करने की बजाय अगर आप थोड़ा सा बेहतर साउंड करना चाहते हैं तो कम ऑफ phrasal verb का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये थोड़ा सा नया होगा और यूनिक लगेगा। For example, Rita comes of a family of freedom fighters. Rita freedom fighters की फैमिली से बिलोंग करती है। तो कम ऑफ का मतलब हो जाता है बिलोंग करना, आप कहां से बिलोंग करते हैं उसके लिए आप कम ऑफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगली phrasal verb हमारी है आपकी वो है कम ऑफ। अब देखिए वो ऑफ था उसमें OF था, अब यहां पर OFF हो जाता है। तो अगर सिंगल F होता है तो उसका मतलब होता है बिलोंग करना, और OFF हो जाता है तो उसका मतलब बदल जाता है। अब यहां पर इसका सही मतलब वही हो जाता है जो होना चाहिए, कम ऑफ मतलब निकल के बाहर आना। टेक प्लेस एज रीअरेंजेस, फेड होना या गेट सेपरेट होना, किसी चीज का अलग होना। जैसे ये माउस है, इसका ऊपर का हिस्सा अलग हो सकता है, तो this comes off this mouse, ये इससे अलग हो जाता है। तो कम ऑफ होना मतलब अलग हो जाने के लिए आता है। तो I was surprise to see that plaster had come off the walls. मैं ये देखकर काफी सरप्राइज था कि वॉल से प्लास्टर उखड़ के अलग हो रहा है। तो जैसे दीवार से पपड़ी उखड़ना या फिर आपके प्लास्टर उखड़ना, उसके लिए आप कम ऑफ का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जरूर से ध्यान रखेंगे, कम ऑफ मतलब निकलना, बाहर आने के लिए आता है आपका कम ऑफ। जैसे कि इस दीवार से पपड़ी निकल रही है तो हम इसे क्या कहेंगे, ये आपका जो प्लास्टर है that comes off this wall, वो उससे बाहर आ रहा है, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट हो जाता है हमारा कम ओवर। कम ओवर का मतलब हो जाता है आपका कि किसी चीज पर एक तरीके से विजय पा लेना, उसे कहते हैं कम ओवर, ठीक है। सो गेट ओवर या फिर overcome. You can come over your problems by honest means. तुम ईमानदार तरीकों से अपनी प्रॉब्लम्स पे छुटकारा पा सकते हो, अपनी प्रॉब्लम्स पे विजय पा सकते हो। तो कम ओवर का मतलब हो जाता है किसी चीज पर विजय पाने के लिए टर्म इस्तेमाल होता है कम ओवर, ठीक है, <clears throat> याद रखेंगे। जैसे कि आपका Sardar Khan came over his problems by hook और बाय क्रूक। बाय हुक और बाय क्रूक का मतलब होता है किसी भी तरीके से, साम दाम दंड भेद, कुछ भी तरीका लगे, लेकिन he comes over his problems, he came over his problems. तो केम ओवर का मतलब हो गया ओवरकम करना, उन प्रॉब्लम्स को धूल चटाना, उस पर विजयी होना, उन पर सफल होना। तो Sardar Khan came over his problems, वो अपनी प्रॉब्लम्स पे उसने विजय प्राप्त करी। तो कम ओवर का मतलब हो जाता है आपका विजय प्राप्त करना, ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है हमारा कम राउंड। कम राउंड का मतलब क्या होता है? कम राउंड का मतलब हो जाता है अग्री करना या फिर बीमारी से उबरना, recover from illness, that is called come round. या होश में आना, या किसी को एग्री करना या होश में आना या बीमारी से उबरने के लिए आता है कम राउंड। इसी से मिलता जुलता कल हमने एक फ्रेजल वर्ब पढ़ा था ब्रिंग राउंड। ब्रिंग राउंड का मतलब था होश में लाना, तो वही अर्थ यहां पे भी हो जाएगा आपका कि my father at first refused to let me continue study but he came round in the end. तो ब्रिंग राउंड का मतलब भी यही था कि मां जैसे हसीना मान जाएगी, उसमें मैंने बताया था ब्रिंग राउंड। और कम राउंड का मतलब भी हो जाता है किसी को मना लेना, कि पहले फादर ने मना कर दिया हमारी पढ़ाई के लिए, स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए, लेकिन लेटर ही कम राउंड, यानी कि बाद में वो उस बात से राजी हो गए, एग्री कर गए। तो कम राउंड का मतलब हो जाता है किसी को मनाना या फिर होश में आना, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल आपको ये याद होगा, कल हमने ये फ्रेजल वर्ब याद किया था, Lord Hanuman brought Lakshman round by bringing Sanjeevani booti for him. तो लक्ष्मण के लिए संजीवनी बूटी लाकर भगवान हनुमान ने लक्ष्मण को वापस होश में लाया। तो ब्रिंग राउंड का मतलब होता है वापस होश में लाने के लिए इस्तेमाल होता है। Lakshman came round when he was given Sanjeevani booti. Lakshman होश में आ गए जब उन्हें संजीवनी बूटी मिली। तो कम राउंड या फिर केम राउंड का मतलब हो जाता है when he was, उन्हें वापस होश में आना। तो Lord Hanuman brought Lakshman round by bringing Sanjeevani booti for him, या फिर Lakshman came round when he was given Sanjeevani booti. दोनों ही तरीके से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं।
अगला हमारा इस तरीके से भी इसको देख सकते हैं, कम राउंड मतलब मनाना भी होता है। तो आपको मिर्जापुर 2 का याद होगा जब गुड्डू भैया इस लाला को मनाने की कोशिश करते हैं बट लाला नहीं मानता है। तो earlier Lala was not ready to do business with Guddu भैया but later he came round, यानी कि पहले जो लाला था वो इस बात से एग्री नहीं था, इस बात पे रेडी नहीं था उनके साथ बिजनेस करने के लिए, लेकिन लेटर ही केम राउंड यानी कि बाद में वो एग्री कर गया, वो उस पर सहमत हो गया। तो कम राउंड के हमने दो अर्थ याद किए, एक अर्थ तो हो गया हमारा किसी को होश में लाना और दूसरा अर्थ हो जाता है हमारा किसी को मनाना। जैसे Lala came round later when Guddu भैया discuss the matter with him, ठीक है, सॉरी। अगला वर्ड हमारा क्या है, the next is come upon. अब कम अपॉन का मतलब देखिए क्या होता है। कम अपॉन का अर्थ होता है कम अक्रॉस या फिर गेट बाय चांस, किसी चीज से किसी से मिलना, जैसे संयोगवश किसी से मिलना। हमने कल भी इससे रिलेटेड हमने एक फ्रेजल वर्ब डिस्कस किया था, कम अक्रॉस। कम अक्रॉस मतलब होता है किसी से मिलना संयोगवश या गेट बाय चांस, ठीक है। तो my friend came upon the evidence just by chance, मेरी फ्रेंड जो है वो एविडेंस से जस्ट बाय चांस मिल गया। तो कम अपॉन मतलब हो जाता है कम अक्रॉस या फिर गेट बाय चांस, संयोगवश किसी से मिलना या फिर पाना। तो कल मैंने आपको सेम फ्रेजल वर्ब कराई थी कि this is what happens when you come across या come upon your ex suddenly somewhere. तो मान लो शादी में आप नाच रहे हो और अचानक से आपको आपकी एक्स दिख जाए, तो यही होने वाला है आपके साथ में। तो कम अक्रॉस या फिर कम अपॉन मतलब होता है संयोगवश किसी से किसी से मिल जाना। अगला वर्ड हमारा है कोप विद। तो कल भी मैंने इसको बताया था आपका कोप विद। कोप विद का मतलब हो जाता है हमारा मैनेज करना, that he managed to do something. तो for example they coped with all their problems cheerfully, वो अपनी सारी समस्याओं से चीयरफुली उन्होंने सामना किया और उसको ओवरकम किया। तो कोप विद का मतलब हो जाता है सामना करना, ठीक है। ध्यान रखिएगा एरर में बहुत बार ये क्वेश्चन आया है, कोप अप विद नहीं होता है, कोप विद सही टर्म होता है, कोप अप विद कुछ नहीं होता है, ध्यान रखेंगे इस बात को। कोप अप विद नहीं, कोप विद सही टर्म है। सो मुन्ना भैया coped with all his problems bravely, ठीक है। तो मुन्ना भैया जो हैं सभी समस्याओं से बड़ी ही बहादुरी से ही कोप विद, ठीक है। तो कोप विद याद रखेंगे, मतलब हो जाता है बहुत ही बहादुरी से सामना करना, ठीक है। अगला जो हमारा वर्ड है वो है आपका कट डाउन, कट डाउन के दो अर्थ होते हैं। एक तो अर्थ होता है रिड्यूस करना या किसी चीज को कम करना या कटौती करना। तो since you are out of job these days you must cut down your expenses. चूंकि अभी फिलहाल आपके पास एक नौकरी नहीं है तो तुम्हें चाहिए कि तुम अपने खर्चों में कटौती करो। तो कट डाउन का मतलब होता है कटौती करना, ठीक है। तो कट डाउन मीनिंग हो गया कटौती करने के लिए आएगा, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए त्रिपाठी भैया जो हैं आपके, पंकज त्रिपाठी हैं, मुन्ना भैया से कह रहे हैं कि भावनाओं पे कंट्रोल नहीं है तुम्हारा, तो मान लो वो अगर ये कहते हैं कि तुम्हें अपने खर्चों में कटौती करनी है तो किस तरीके से कहेंगे, you need to cut down your expenses Munna, तुमको अपने खर्चों में कटौती करने की जरूरत है। तो कट डाउन का मतलब हो गया कटौती करना, ध्यान रखेंगे इसको। अगला जो हमारा phrasal verbs है वो है कट ऑफ। कट ऑफ का मतलब हो जाता है किसी काम को करना बंद कर देना, या तो मृत्यु हो जाना, या किसी चीज को रिमूव कर देना। तीनों ही अर्थ हैं। एक तो डिसकंटिन्यू करना है, डाई होना भी है और रिमूव होना भी है आपका। His parents cut him off to encourage him to find a job. उसके पेरेंट्स ने उसे अलग कर दिया, वो अपने आप से अलग कर दिया, जिससे कि वो अपनी नौकरी ढूंढने के लिए और एनकरेज हो, उसे और उसकी आवश्यकता फील हो। तो कट ऑफ का मतलब हो जाता है डिसकंटिन्यू करना या डाई होना करना या रिमूव करना। दूसरा हो जाता है gas supplies have now been cut off, यानी कि गैस सप्लाईज की आपूर्ति जो है अब वो बंद कर दी गई है। तो gas supplies have now been cut off, gas supplies खत्म कर दी गई है। तो आपको ये याद होगा कि वकील साहब decided to cut off his son, son की स्पेलिंग यहां गलत है, सन when Guddu भैया decided to be a gangster. <clears throat> तो वकील साहब ने गुड्डू भैया को अलग कर दिया अपने आप से जब उन्होंने गैंगस्टर बनने का डिसाइड किया। तो वकील साहब कट हिम ऑफ, उनको अलग कर दिया। तो कट ऑफ का मतलब हो जाता है किसी चीज को डिसकंटिन्यू करना भी है, और आपकी जैसे गैस सप्लाईज को डिसकंटिन्यू कर दिया गया, कट ऑफ कर दिया गया, किसी की मृत्यु होना भी है और किसी को अलग कर देना भी है। ध्यान रखेंगे इसको। अगली जो phrasal verbs है वो है हमारी to be cut out for. Cut out for का मतलब क्या हो जाता है कि किसी काम के लिए बिल्कुल सुटेबल होना या उपयुक्त होना, that is called cut out for. जैसे I am cut out for teaching, मैं बिल्कुल टीचिंग के लिए बिल्कुल उपयुक्त पर्सन हूं। तो he is cut out for an administrative career, वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव करियर के लिए पूरी तरीके से सुटेबल पर्सन है, वो उसी के लिए कट आउट है, ठीक है। तो कट आउट फॉर मतलब हो जाता है उपयुक्त होना, ठीक। तो याद होगा आपको जब विक्रांत मैसी से पंकज त्रिपाठी कहते हैं कि बुद्धि बहुत तेज है तुम्हारी, तुम इसी काम के लिए बने हो, तो मतलब you are cut out for this job, तुम इसी काम के लिए बने हो, इसी काम के लिए एकदम सुटेबल पर्सन हो, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगला जो phrasal verbs है वो है हमारा कट आउट। दो हैं, एक कट आउट फॉर है, दूसरा है कट आउट। कट आउट का अर्थ क्या हो जाता है? कट आउट का एक अर्थ हो गया to take a piece from the whole, पूरे हिस्से से एक छोटा सा हिस्सा निकालना, that is called cut out. ठीक है, सिंपल है। He cut out a piece of the cake and put it in my plate. तो केक का एक हिस्सा काटा और मेरी प्लेट में रख दिया। तो कट आउट मतलब हो जाता है एक हिस्सा काट के अलग कर देना। ठीक है, सिंपल सा टर्म है। अगला हो जाता है हमारा कट अप। कट अप का मतलब क्या होता है? कट अप का मतलब हो जाता है डिस्ट्रेस्ड या फिर कट इनटू स्मॉल पीसेस। दो अर्थ हो गए, एक तो हो गया बहुत ज्यादा डिस्ट्रेस्ड होना, बहुत ज्यादा दुखी होना, और दूसरा हो जाता है कट इनटू स्मॉल पीसेस, छोटे छोटे टुकड़ों में काट देना। ठीक है, तो for example she was cut up because she had been scolded by her teacher. वो काफी ज्यादा दुखी थी क्योंकि उसको आपके अपने टीचर के द्वारा डांट पड़ी थी। तो कट अप का मतलब हो जाता है किसी से दुखी होना या फिर परेशान होना। ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे। तो आपको याद होगा कि मुन्ना भैया जो है वो काफी ज्यादा दुखी होते हैं इस सीन में कि बहुत तकलीफ हो जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने। तो मुन्ना भैया was cut up when he was not given due respect. उनको ड्यू रिस्पेक्ट, ड्यू इज्जत नहीं मिल रही थी, तो he was very cut up, यानी कि वो काफी ज्यादा दुखी थे, काफी ज्यादा परेशान थे खुद से। तो कट अप का मतलब हो जाता है बहुत दुखी होना, ठीक है, या परेशान होना। अगला है हमारा डाई डाउन। तो डाई डाउन जैसा कि नाम से ही क्लियर है, डाई मतलब होता है खत्म होना और डाउन मतलब एकदम धीरे धीरे ग्रेजुअली डिसअपियर होना। राइट्स का, एक्साइटमेंट का, स्टॉर्म का, किसी भी चीज का धीरे धीरे खत्म होना। जैसे the second wave of corona has died down now, यानी कि सेकेंड वेव ऑफ कोरोना जो है वो अब धीरे धीरे खत्म हो गई है एंड थर्ड वेव का हम वेट कर रहे हैं। तो धीरे धीरे थमना, the wind has died down, यानी कि विंड जो है, हवा जो है वो खत्म हो गई, धीरे धीरे शांत पड़ गई है। ठीक है, तो <clears throat> जैसे कहते हैं ना कि अब अंडरग्राउंड होने का समय आ गया, तो stay underground until the matter dies down. आप बिल्कुल अंडरग्राउंड रहो जब तक कि मैटर ठंडा नहीं पड़ जाता, खत्म नहीं हो जाता। तो डाई डाउन का मतलब हो जाता है ग्रेजुअली डिसअपियर होना, धीरे धीरे डिसअपियर होने के लिए इस्तेमाल होता है। अगला जो वर्ड है वो है हमारा डाई आउट। डाई आउट का मतलब हो जाता है बिकेम आउट ऑफ यूज या फिर एग्जिस्टेंस। तो एग्जिस्टेंस से खत्म होना या आउट ऑफ यूज हो जाना, that is called die out. ठीक है, मतलब हो गया विलुप्त होना या फिर शांत हो जाना, क्या कहलाता है डाई आउट। ठीक, for example if something like species of animal or a language is dying out, it is disappearing and could soon be lost forever. Forever कहने का मतलब हो गया कि किसी भी चीज के विलुप्त होने को कहते हैं डाई आउट। ठीक, कोई भी चीज विलुप्त हो रही है तो उसके लिए हम कहते हैं die out. He thought that the custom had died out a long time ago. उसे ऐसा लगा कि जो ये प्रथा है वो बहुत लंबे समय पहले ही खत्म हो गई है।
ठीक है, आपने पढ़ा होगा ये मैमथ नाम के एनिमल्स होते थे, मैमथ्स कहा जाता था इन्हें, जो हाथी जैसे दिखते हैं। तो मैमथ्स डाइड आउट, मैमथ्स जो हैं वो धीरे धीरे डिसअपियर हो गए, आपके एग्जिस्टेंस से खत्म हो गए, उनका एग्जिस्टेंस खत्म हो गया। ठीक है, तो डाई आउट मतलब होता है एग्जिस्टेंस खत्म होना किसी चीज का धीरे धीरे। डिस्पोज ऑफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। डिस्पोज ऑफ, स्पेलिंग आप तो पहले तो याद रखो, स्पेलिंग में ही फंसा देता है आपको, OF लिखा हुआ है। ठीक है, मतलब होता है किसी चीज को बेचना, डिस्कार्ड करना, छुटकारा दिलाना, निपटा देना, दोनों अर्थ हैं। She has decided to dispose of her old house, उसने डिसाइड किया कि वो अपना पुराना घर बेच देगा। तो किसी चीज को बेचना, निपटा देना, उसको छुटकारा दिलाना, उसके लिए डिस्पोज ऑफ का इस्तेमाल होता है। She has decided to dispose of her old house. ठीक है, तो जैसे घर बेचने के लिए आप डिस्पोज ऑफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। डिस्पोज ऑफ का एक अर्थ किसी की हत्या करने से भी होता है। तो जैसे गुड्डू भैया wanted to dispose of Munna भैया, तो गुड्डू भैया मुन्ना भैया को निपटाना चाहते थे, तो निपटाने के लिए भी आप डिस्पोज ऑफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप ये ध्यान रखेंगे। ठीक है, डिस्पोज ऑफ मतलब होता है किसी की हत्या करने की भी मंशा रखना, उसके सेंस में भी आता है डिस्पोज ऑफ। ठीक है, अगला है हमारा डिस्पोज टू। अब ये देखिए डिस्पोज टू हो गया। डिस्पोज टू का मतलब क्या हो जाता है? विलिंग या फिर इंक्लाइंड फेवरेबली। इंक्लाइंड होना, विलिंग होना, इच्छा रखना, ठीक है, तैयार होना। तो my friend is disposed to discussing the problems thoroughly. मेरा फ्रेंड प्रॉब्लम्स को अच्छे से डिस्कस करने के लिए काफी ज्यादा डिस्पोज्ड टू है, यानी कि काफी ज्यादा विलिंग है, काफी ज्यादा इंक्लाइंड है। ठीक है, तो डिस्पोज टू का मतलब हो जाता है इंक्लाइंड होना किसी चीज के लिए, डिस्कशन के लिए। तो फॉर एग्जाम्पल मुन्ना भैया was disposed to discussing the business plan thoroughly. Munna भैया जो हैं वो बिजनेस प्लान को, सॉरी मुन्ना भैया नहीं, कालीन भैया जब उनसे बिजनेस प्लान डिस्कस करने आते हैं तो मुन्ना भैया क्या कहते हैं, मतलब ऐसे बिल्कुल इमीडिएट नहीं सोचेंगे। तो वो कालीन भैया वहां पर क्या थे, अपने बिजनेस प्लान को डिस्कस करने के लिए काफी ज्यादा इंक्लाइंड थे। तो कालीन भैया was disposed to discussing that business plan thoroughly. Business plan को अच्छे से डिस्कस करने के लिए वो डिस्पोज टू थे, काफी ज्यादा इंक्लाइंड थे, वो डिस्कस करना चाहते थे। ठीक, ओके। अगला जो phrasal verbs है वो है हमारा do away with. Do away with का मतलब क्या हो जाता है? Do away with का मतलब होता है आपका इरेडिकेट करना, किसी चीज से छुटकारा निपटाना, उसको बिल्कुल समूल नाश कर देना, वीड आउट कर देना, एनिहिलेट कर देना, ऑब्लिटरेट कर देना। तो do away with मतलब खत्म करना एकदम। ठीक है, तो we should do away with social evils, we need to do away with corona, we need to do away with people who are not following covid protocol. तो we should do away with social evils, यानी कि हमें सामाजिक एविल्स से, सामाजिक कुरीतियों से उन्हें उनसे छुटकारा पाना चाहिए। तो do away with मतलब होता है छुटकारा पाना, इरेडिकेट करना, ठीक है। तो सरदार खान ने कसम खाई थी कि वो रामाधीर सिंह से छुटकारा पाएगा, तो I will do away with Ramadhir Singh. तो सरदार खान ने क्या कहा था कि I will do away with Ramadhir Singh, Ramadhir Singh से छुटकारा पाएगा, ठीक है। अगला जो फ्रेजल वर्ब है वो क्या है हमारा, do for. Do for का मतलब क्या हो गया, सर्व the purpose, किसी उद्देश्य, किसी पर्पस को सर्व करने के लिए आता है do for, प्राप्त करने के लिए करना। So this book will do for the SSC examination. ये किताब जो है SSC एग्जामिनेशन के लिए बिल्कुल उपयुक्त है, वो आपका पर्पस सॉल्व कर देगी। This video will do for the learning of phrasal verbs. Phrasal verbs को याद करने के लिए ये जो वीडियोस हैं, ये जो सीरीज है, आपकी पूरी तरीके से मदद करेगी। तो do for का मतलब होता है सर्व the purpose, ठीक है। चलिए अगला जो है हमारा वो है have done with. जैसे I am done with you, मैं तुमसे बस एकदम ऊब चुके हूं, आप बस हो गया, आप नहीं करना, सुना ही होगा तुमने ना। तो have done with मतलब होता है to have no relation with you, ठीक है। तो कोई संबंध नहीं होने के लिए आता है have done with. तो I have done with him because of his dishonesty, उसकी डिसऑनेस्टी की वजह से, बेईमानी की वजह से मैं उससे डन विद हो गया, यानी कि आप मेरा उससे कोई रिलेशन नहीं है। तो I am done with you उस सेंस में आता है आपका कि मेरा तुमसे अब कोई संबंध नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है, उस सेंस में आता है I have done with him, ठीक है। Have done with, I am done with you, उसी सेंस में आएगा आपका, जिसका मतलब हो गया कि आप उससे ब्रेकअप कर रहे हैं, आपका उससे कोई रिलेशन नहीं। And the last but not the least is do without. Do without का मतलब होता है डिस्पेंस विद या टू मैनेज विदाउट, ठीक है, किसी के बिना काम चलाना। We can not do without fan in summer, गर्मी में हम फैन के बिना काम नहीं चला सकते हैं। तो do without मतलब होता है किसी के बिना काम चलाने के लिए आता है do without, ठीक है। सो आप याद रख सकते हैं do without मतलब हो गया किसी के बिना काम चलाना के लिए आ जाता है आपका do without. Do without मतलब हो गया डिस्पेंस विद या टू मैनेज विदाउट, ठीक है, किसी के बिना काम चलाना, ठीक। So I can do without you, यानी कि मैं तुम्हारे बिना भी काम चल जाएगा मेरा, उस सेंस में आता है आपका do without, मतलब होता है डिस्पेंस विद, काम चलाने के लिए आता है डिस्पेंस विद, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इसको, do without और डिस्पेंस विद दो फ्रेजल वर्ब हो गए जिनका एक ही अर्थ है, मतलब होता है टू मैनेज विदाउट, ठीक। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, और अगर आपको वीडियो पसंद आया और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो वीडियो के एंड में जरूर लिखिए अटेंडेड, और वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। Take care, bye bye, thank you so much.